इस वीडियो में हम संयुक्त लेंस की फोकस दूरी के बारे में जानेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथ ही विज्ञान विषय से जुड़े ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले हम समझते हैं कि संयुक्त लेंस क्या होता है। जब दो लेंसों को आपस में सटा कर रख दिया जाता है तो उनकी क्षमता आपस में जुड़ जाती है। अगर आप दो लेंसों को आपस में सटा कर रख दोगे तो इसे ही संयुक्त लेंस कहा जाता है। और संयुक्त लेंस की क्षमता की बात करें तो संयुक्त लेंस की क्षमता दोनों लेंसों की क्षमता के योग के बराबर होता है। मान लीजिए पहले लेंस की क्षमता P1 है और दूसरे लेंस की क्षमता P2 है। संयुक्त लेंस की क्षमता ज्ञात करना चाहें तो उसका सूत्र होगा P बराबर P1 plus P two, इन दोनों को आपस में जोड़ देंगे। मान लीजिए P1 minus एक दशमलव पाँच डायोप्टर है और P2 plus two point five dioptre है, तो इनकी जो संयुक्त क्षमता होगी इन दोनों को आपस में जोड़ देंगे तो हमें प्राप्त होगा वन डायोप्टर। मान लीजिए अगर दो लेंस आपस में एक दूसरे से डी दूरी पर स्थित है तो उसके लिए संयुक्त क्षमता का सूत्र होगा P1 plus P two minus D one into P one into P two. यहाँ पर P1 पहले लेंस की क्षमता है, P2 दूसरे लेंस की क्षमता है और D इन दोनों लेंसों के बीच की दूरी है। तो इस सूत्र के माध्यम से अगर दो लेंस एक दूसरे से d दूरी पर स्थित हों तो हम उसकी संयुक्त क्षमता को ज्ञात कर सकते हैं। तो ये हुआ संयुक्त लेंस की फोकस दूरी का सूत्र।